नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh पर। आपके साथ मैं हूँ सोनाली सिंह। चलिए शुरुआत करते हैं बुलेटिन की बड़ी खबर के साथ। वोटिंग से पहले कांग्रेस में भगदड़ का दौर लगातार जारी है। आज Bhopal के बीजेपी कार्यालय में पूर्व विधायक पारुल साहू और छिंदवाड़ा के कांग्रेस नेता अमित सक्सेना बीजेपी में शामिल हो गए। अमित सक्सेना छिंदवाड़ा से जुड़े हैं और जिला पंचायत उपाध्यक्ष हैं। CM Dr Mohan Yadav ने सभी को पार्टी की सदस्यता दिलाई है। तो बीजेपी का कुनबा लगातार बढ़ता जा रहा है और कांग्रेस में जो भगदड़ की स्थिति मची है वो अब थमने का नाम नहीं ले रही। लगातार कांग्रेस के तमाम जो नेता हैं, कई ऐसे बड़े चेहरे हैं जो भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ले चुके हैं। आज एक बार फिर कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा है। अमित सक्सेना जो कि छिंदवाड़ा से ताल्लुक रखते हैं, छिंदवाड़ा से कांग्रेस के नेता थे, उन्होंने बीजेपी की सदस्यता ले ली है। इसके अलावा पारुल ने भी बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की है, जो कि पूर्व विधायक हैं। वहीं देखिए, कांग्रेस के पूर्व विधायक पारुल साहू समेत कई नेताओं के बीजेपी में शामिल होने पर CM Dr Mohan Yadav का बयान आया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का दोहरा चरित्र नहीं चलेगा। एक तरफ वो मंदिर का विरोध करते हैं और दूसरी तरफ दुआ करते हैं। इस बार जनता माफ नहीं करेगी। पीएम मोदी तीसरी बार सरकार बनाएँगे।
हमने सबके मान सम्मान के ध्यान रखने का आश्वासन दिया है। आज पूर्व विधायक पारुल साहू जी, हमारे शेर सिंह यादव जी, इस अवसर अमित सक्सेना जिला पंचायत के उपाध्यक्ष हैं, बीस बीस हजार वोट से जीतते हैं। उनके पिताजी सतहत्तर से लेकर नब्बे तक विधायक रहे, मंत्री रहे, कई दायित्वों का निर्वहन करते हुए ऐसे खाटी कांग्रेसी जिनने देश सेवा के लिए कांग्रेस ज्वाइन की थी, लेकिन मन में निराशा है, हताशा है और खासकर अति तो तब हो गई जब भगवान राम का विरोध करते हैं। से कल नोट पकड़ाए हैं, जिस ढंग से डरा रहा है, धमका रहे हैं और डर के मारे खुद भी चार चार सौ उम्मीदवार की बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप केवल बहाना बना करके हार से बचने का रास्ता ढूंढ रहे हो, लेकिन जनता माफ नहीं करेगी। इस बार निश्चित रूप से यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार सरकार बना रहे हैं।
और चलिए अधिक जानकारी के साथ सहयोगी अजय दुबे इस खबर पर लाइव जुड़ गए हैं, सीधे उनका रुख करते हैं। अजय, जिस तरीके से कांग्रेस में भगदड़ की स्थिति मची है वो एक तरह से अब आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। रोज कई कांग्रेसी जो हैं वो बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, इसमें कई बड़े नाम भी हैं और खासकर छिंदवाड़ा जिस किले को भेदने की कोशिश बीजेपी की ओर से लगातार की जा रही है, अब एक बार फिर से वहां के एक नेता अमित सक्सेना आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। सबसे पहले बताइए कि इससे कितना बड़ा नुकसान माना जाए और जिस तरीके से मुख्यमंत्री ने इसे लेकर कांग्रेस पर निशाना भी साधा है, दोहरे चरित्र की बात की है, उसका कितना इंपैक्ट होगा?
देखिए, लोकसभा का चुनाव है और 28 सीटें सीटों पर पहले से ही भारतीय जनता पार्टी चुनाव पिछली बार लोकसभा चुनाव में जीती थी और इस बार एक सीट के लिए भारतीय जनता पार्टी लगातार कमलनाथ के गढ़ छिंदवाड़ा में डेरा डाली हुई है। तमाम स्टार प्रचारक एक के बाद एक छिंदवाड़ा में प्रचार प्रसार कर रहे हैं और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ज्वाइनिंग की टोली जो है लगातार उन कांग्रेस के जो बड़े चेहरे हैं वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं।
हम्म।
अब एक बार फिर अमित सक्सेना जो जिला पंचायत उपाध्यक्ष हैं छिंदवाड़ा से, वो नकुलनाथ कमलनाथ के करीबी माने जाते हैं, वो भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिए हैं। इससे पहले इससे पहले कमलनाथ के जो मीडिया सलाहकार थे वह और उसके साथ साथ नगर पालिका में महापौर महापौर और विधायक भी छिंदवाड़ा से जो है भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम चुके हैं। इसके साथ Madhya Pradesh के अलग अलग जगहों से, चाहे महाकौशल से बात करें, जबलपुर सेंटर माना जाता है, वहां से महापौर जगत बहादुर अन्नू, उन्होंने भी भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। सुरेश पचौरी ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा। कई ऐसे नेता जो सालों से कांग्रेस का झंडा बुलंद करते थे वो भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया है। तो ऐसे में एक चुनावी साल है और लोकसभा का चुनाव कुछ ही दिनों बाद है, उन्नीस अप्रैल को वोटिंग होगी और ऐसे में जिस तरह से कांग्रेस के नेता दामन छोड़ रहे हैं, ऐसे में कांग्रेस के लिए बेहद मुश्किल भरा वक्त है, क्योंकि एक सीट बचाने के लिए, 28 सीटें जीतने के लिए अब देखना होगा कि कांग्रेस में जो ये पतझड़ लगा है ये कांग्रेस को कितना नुकसान करता है।
हम्म।
लेकिन ये भी है कि चाहे वो सागर से बात करें, सागर से आज पारुल साहू भी भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया। हालांकि इससे पहले 2013 में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी से वो चुनाव लड़ी थी, उसके बाद 18 में कांग्रेस से चुनाव लड़ी, फिर हार गई, 23 में उनको कांग्रेस ने टिकट नहीं दिया और एक बार फिर से उन्होंने वापसी की है और भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है।
जी। हम्म।
और रही बात मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की, तो उन्होंने कल जिस तरह से ईद के मौके पर दिग्विजय सिंह का एक फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था जिसमें वो दुआ मांग रहे हैं, तो उन्होंने साफ तौर पर इस पर उन्होंने निशाना साधते हुए कहा कि राम मंदिर का और रामलला के प्राण प्रतिष्ठा का विरोध, वहां के आमंत्रण का अस्वीकार किया कांग्रेस ने और दुआ कर रहे हैं।
हम्म।
तो ऐसे में दोहरा चरित्र नहीं होगा, कोई एक लाइन पकड़े कांग्रेस। और जिस तरह से कमलनाथ के गढ़ में कल कांग्रेस नेता के गाड़ी से पैसे पकड़े गए, उसको लेकर भी उन्होंने निशाना साधा है।
जी। ठीक है अजय, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। तो यहाँ पर कुल मिलाकर देखें तो कांग्रेस को आत्ममंथन करने की जरूरत है और यहाँ पर चूंकि कांग्रेसी कई बीजेपी में शामिल हो रहे हैं तो ऐसे में लोकसभा चुनाव से पहले कितना नुकसान कांग्रेस को पहुंचेगा वो भी देखना बेहद महत्वपूर्ण होगा।